हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप लोग आज था जियो का 41st Annual General Meeting और यहाँ पर जियो ने बहुत सरे नए और exciting चीजों का launch किया है तो चलिए देख लेते हैं जियो ने क्या क्या चीजों का launch किया है तो सबसे पहला जो launch है जियो फोन को लेके अगर आप जियो फोन यूज करते हो त और यह update आपको मिल जाएगा 15 अगोस के आसपस तो आपको यह update कैसे मिलेगा और आप इसको कैसी यूज कर सकते हो इसके उपर मैं एक वीडियो बना दूँगा तो चैनल के साथ जुरे रहिए और मेरे इस चैनल को सब्स्क्राइब कर लीजिए नेस्ट है जियो फोन का एक और हायर वर्जन आरा है जिसका नाम है जियो फोन 2 जहां पर आप बहुत सारे extra और भी फीचर को आप यूज कर सकते हो और यह जियो फोन को आप ले सकते हो सेर्फ पर से 2999 रूपीज में तो यह जियो फोन 2 के उपर भी मैं एक वीडियो बनाऊ जहां पर आप अपने old mobile को exchange करके और उसके साथ पांसो एक रुपे देके नए जियोपोन ले सकते हो तो यह काफी बड़िया चीज है जहां पर आप अपने पुराने phone को बतलके नए जियोपोन उस कर सकते हो नेक्स्ट और जो सबसे बड़ा ख़बर है वो है जियोफाइबर को लेके जियो का जो broadband आने बाला था वो अभी 15 आगोस में launch होने बाला है और यह अभी बीटा टेस्टिंग में होगा मतलब अभी यह normal consumer के हाथ में अभी नहीं आएगा अभी बीटा टेस्टिंग पे रहेगा और इसके लिए आप register कर सकते हो जिसके city में सबसे ज्यादा registration होगा वहापर आपको बीटा टेस्टिंग के लिए जियो फाइबर मिल जाएगा तो जियो फाइबर में क्या कैब आपको मिलेगा, कौन से प्लान, किसने रुपीज में आपको मिलेगा इसके लिए मैं एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा इसके लाबा जियो ने और भी बहुत सारे चीज़ों के उपर काम कर रहा है जैसे की smart home appliances जहां पर आप अपने smart phone के help से घर के electric appliance को control कर सकते हो इसके साथ साथ जियो ने AR, VR चैसे चीज़ों के उपर काम कर रहा है और एक चीज़े के उपर काम कर रहा है AI या फिर artificial intelligence और I hope आने वाले दिलों में हमको जियो की तरफ से बहुत सारे exciting चीज़ों का launch दिखने को मिलेगा तो आज के लिए से इतना ही आपको कौन सा launch अच्छा लगा है नीचे comment box में आप ज़रूर बताईए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीज़े और मेरा आने वाला वीडियो देखने के लिए नीचे जो लाल लांका subscribe बटन है इसको ज़रूर दबाईए मिलता हूँ मैं एक और exciting वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you and good bye